नमस्कार शिक्षक साथियों, आज हम चर्चा करेंगे विद्यालय कक्षा रिकॉर्ड और अभिलेखों के अभिलेखों का रख रखाव से संबंधित। जी हाँ, पाँच सौ ग्यारह दशमलव दो दशमलव तीन ये है आपका पाँच सौ ग्यारह दशमलव दो दशमलव तीन चार कहें या तीन कहें। कल जो है अपन तीन का चर्चा किए तो आज इसे हम चार भी मान सकते हैं। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण आपके प्रायोगिक विषय से टॉपिक है। अगर आप ये तैयार नहीं करते हैं तो आपका प्रायोगिक कार्य अधूरा रह जाएगा। जी हाँ, कैसे प्रगति रिपोर्ट तैयार करना है वो हम एक एक स्टेप आपको बताएंगे। तो सबसे पहले छात्र की प्रगति रिपोर्ट तैयार करने के लिए क्या करना होगा पहले यहाँ पर अपन समझते हैं। ठीक है, तो देखिए प्रगति रिपोर्ट क्या है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं। प्रगति पत्र में छात्रों के सभी विषयों के अंक लिखे जाते हैं। ठीक है, प्राप्त अंकों के साथ साथ अधिकतम अंक तथा न्यूनतम अंक भी लिखे जाते हैं तथा उनका प्रतिशत निकाला जाता है। फिर इन प्रतिशत अंकों के अनुसार विद्यार्थी को यह बताया जाता है कि उनका कक्षा में कौन सा स्थान है। सिर्फ शैक्षणिक ही नहीं बल्कि शारीरिक गतिविधियों तथा खेलकूद में वह विद्यार्थी कितना सक्रिय है, इसके भी अंक अंकित किए जाते हैं। इससे विद्यार्थी को अपने मानसिक क्षमता के साथ शारीरिक क्षमता का भी पता चल जाता है। इस प्रकार विद्यार्थी निरंतर अच्छे अंक लाने के लिए प्रयास करता है तथा उसका उत्साहवर्धन भी होता है। तो यहाँ पर आपको हम फॉर्मेटिव मूल्यांकन के बारे में भी बताएंगे। तो पहले आप पहले यहाँ पर विधि को समझ लीजिए, फिर आप तैयार कर सकते हैं। छात्र के शैक्षणिक आकलन के साथ साथ उसका शारीरिक गतिविधियाँ गतिविधियों उसके व्यवहार आदि का भी सतत आकलन प्रगति पत्र में किया जाता है। छात्र की कक्षा में कितनी है उपस्थिति कितनी है तथा विद्यालय में वह कितने समय पर आता है, इसका भी आकलन किया जाता है तथा इसी आधार पर उसका मूल्यांकन किया जाता है तथा प्रगति कार्ड पर अंकित किया जाता है। तीसरा पॉइंट, छात्र विद्यालय में कितना अनुशासित रहता है एवं वह शिष्टाचारी है या नहीं, इसका भी मूल्यांकन किया जाता है तथा प्रगति कार्ड पर अंकित किया जाता है। छात्र प्रार्थना सभा के दौरान अपना ध्यान केंद्रित करता है अथवा नहीं तथा वह अन्य गतिविधियों के लिए उत्साहित है या नहीं, यह भी आंकलित किया जाता है।
छात्र के भोजन करने के पूर्व तथा उसके पश्चात उसके साफ सफाई का आकलन भी किया जाता है, ठीक है। फिर खेलों में छात्र की प्रतिभागिता तथा वह खेलों के प्रति रुचि रहता है अथवा रुचि रखता है अथवा नहीं, तथा खेलों के नियमों का सम्मान करना भी छात्र के सतत आकलन में सम्मिलित है। फिर छात्र सांस्कृतिक गतिविधियों में बढ़ चढ़कर तथा स्फूर्ति से भाग लेता है कि नहीं, हाँ या नहीं, उसकी निष्क्रियता का भी आकलन किया जाता है। फिर छात्र का चित्रकला, संगीत अथवा अन्य कार्यों में रुचि है अथवा नहीं, आकलन का महत्वपूर्ण भाग है। छात्र की नेतृत्व क्षमता संतोषप्रद है या असंतोषजनक है, उत्कृष्ट है अथवा नहीं, यह भी आकलित किया जाता है। छात्र की विषयवार उपलब्धि का विवरण भी उसके प्रगति पत्र में सतत आकलन में किया जाता है। प्रगति पत्र में अभिभावक के हस्ताक्षरों के लिए भी स्थान सुनिश्चित किया जाता है। इसके पश्चात शिक्षक की टिप्पणी और अभिभावक की टिप्पणी दोनों के लिए स्थान सुरक्षित किया जाता है। उपयुक्त बिंदुओं के आधार पर छात्रों की एक प्रगति रिपोर्ट तैयार की जाती है। प्रगति रिपोर्ट का नमूना संलग्न है। छात्र प्रगति रिपोर्ट में विभिन्न संकेतों के आधार पर छात्र की छात्र की प्रगति आ, का आकलन किया जाता है। इसमें छात्र की वर्तमान उपस्थिति में दर्ज की जाती है, उपस्थिति भी दर्ज की जाती है, सॉरी। प्रगति रिपोर्ट प्रत्येक सत्र के बाद तैयार की जाती है तथा चार सत्रों की बनाई जाती है। यहाँ पर देखेंगे आगे, जो यहाँ पर देखिए इसके आधार पर यहाँ पर अपन तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं step by step.
Twenty U creation channel में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
सबसे पहले तो आपको फॉर्मेटिव मूल्यांकन तैयार करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये द्वितीय फॉर्मेटिव, तृतीय, मतलब ये यहाँ पर हाफ है, यहाँ के इसका पूरा आप देखेंगे ये खाली है, तो इसको मैं ऐसे ही इसको डाल दिया हूँ। तो यहाँ पर अपन देखते हैं, यहाँ पर देखिए फॉर्मेटिव मूल्यांकन, ठीक है। आपके स्कूल में संकुल समन्वयक के माध्यम से या संकुल स्तर या राज्य स्तर के माध्यम से आपके स्कूल में जो है फॉर्मेटिव मूल्यांकन प्रारूप दिया गया है, आप उसके आधार पर तैयार कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फॉर्मेटिव मूल्यांकन में क्या है, तो सबसे पहले आपका क्या रहेगा, यहाँ पर देखिए क्रमांक, ठीक है। यहाँ पर एक बच्चे के लेकर अपन देखेंगे कैसे तैयार करना है वो हम बताएंगे। आप ध्यान से देखिए, समझिए, फिर आप तैयार कीजिए। आप इसे Pdf में डाउनलोड करके समझ सकते हैं, लेकिन आप पहले यहाँ पर देखिए क्या क्या तैयार करना है वो समझिए, फिर आप डाउनलोड करके जो है तैयार कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल के बगल में देखिए आप सब्सक्राइब बटन, अगर आप जो है सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। और हाँ, अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि आपके साथियों को भी सही जानकारी मिले कि फॉर्मेटिव मूल्यांकन और प्रगति पत्र कैसे तैयार करें। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपका क्या रहेगा, क्रमांक, फिर आपका देखिए दूसरा विद्यार्थी का नाम, फिर यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में इस प्रकार से फॉर्मेटिव प्रथम, फॉर्मेटिव द्वितीय, फॉर्मेटिव तृतीय, तो इस प्रकार से आपको तिमाही, अर्धवार्षिक और वार्षिक और तीन फॉर्मेटिव प्रथम, द्वितीय, तृतीय, अर्थात मतलब छः आपको एग्जाम लेना है, ठीक है, आपके पूरे शैक्षिक सत्र में इससे संबंधित है यहाँ पर। तो देखिए विद्यार्थी का नाम अपन लेते हैं कुमारी निक्की भास्कर, ठीक है, कुमारी निक्की भास्कर एक उदाहरण के तौर पर है ये, आप अपने विद्यालय के बच्चे का यहाँ पर नाम लिख सकते हैं। फिर यहाँ पर देखिए विषय हिंदी, गणित, विज्ञान, पर्यावरण, सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी, संस्कृत, ठीक है, ये मिडिल स्कूल के लिए भी है। तो यहाँ पर देखिए प्राथमिक स्तर पर यह इतना ही सब्जेक्ट का होता है, माने सामाजिक विज्ञान नहीं। यहाँ पर देखिए चार ही सब्जेक्ट का है, हिंदी, गणित, विज्ञान, पर्यावरण या अंग्रेजी। तो अपन प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए देख रहे हैं। अगर आप मिडिल में पढ़ा रहे हैं तो मिडिल के लिए भी आप यहाँ पर सामाजिक विज्ञान और संस्कृति के बारे संस्कृत के बारे में आप लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका जो है लिखित पेपर जो है होता है पच्चीस नंबर का, और प्रोजेक्ट वर्क होता है दस नंबर का, और असाइनमेंट प्रदत्त कार्य जो दस नंबर का होता है, और मौखिक एंड क्विज जो है क्वेश्चन आंसर होता है उसमें पाँच अंक का होता है। अर्थात देखिए इसको दो खंडों में बांटा गया है, एक प्रोजेक्ट यहाँ पर देखिए दस दस ये हो गया आपका पच्चीस, और लिखित योग पच्चीस, माने टोटल जो है पचास नंबर का, ठीक है। तो हिंदी में देखिए कुमारी निक्की भास्कर जो है दस में प्रोजेक्ट कार्य में छः अंक अर्जित करते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए आप अपना, यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं इसको, यहाँ पर देखिए आप स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पर प्रोजेक्ट वर्क, सर्वे कार्य, पोर्टफोलियो, यहाँ पर देखिए हमारे शिक्षक साथी किसी ने कमेंट भी किया था कि पोर्टफोलियो कैसे तैयार करते हैं इसके बारे में, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दस में छः अंक हिंदी में अर्जित किए हैं, ठीक है। फिर आप असाइनमेंट वर्क में जो है आप कार्य देते हैं उसमें दस में छः अंक अर्जित किए हैं हिंदी में, हिंदी का, ठीक है। फिर मौखिक प्रश्न उत्तर में पाँच में पाँच प्राप्त किए हैं, ठीक है। फिर आप लिखित परीक्षा में जो है पच्चीस में से बीस अंक अर्जित करते हैं। फिर इनका टोटल आप यहाँ पर करेंगे तो पचास में सैंतीस हिंदी विषय में प्राप्त करते हैं अंक, ठीक। फिर आपको ग्रेड निकालना है, ग्रेड आपका जो है ये बी कैसे अंक के आधार पर निकालते हैं। अगर आपको समस्या हो रही है ग्रेड निकालने में तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम अलग से वीडियो बनाएंगे कैसे ग्रेड निकालना है वो हम आपको बताएंगे, अगर समस्या हो रही है तो, अगर नहीं है तो आप समझ सकते हैं।
ठीक है। फिर आपका यहाँ पर देखिए ये तो हुआ फॉर्मेटिव प्रथम, ठीक है। फिर आपका आएगा फॉर्मेटिव द्वितीय, सेकंड आपका जो है सेकंड सेकंड फॉर्मेटिव में भी देखिए हिंदी विषय को लेकर आप चल रहे हैं। कुमारी निक्की जो है दस में छः सात नंबर लाते हैं और असाइनमेंट में छः और मौखिक में पाँच और लिखित में बीस, अर्थात ये देखिए अड़तीस। द्वितीय सेमेस्टर में कहना चाहिए द्वितीय फॉर्मेट में अड़तीस नंबर लाते हैं और और पहले में सैंतीस लाते हैं हिंदी विषय में। और पहले फॉर्मेटिव में देखिए बी ग्रेड और दूसरा फॉर्मेटिव में भी बी ग्रेड, ठीक। अब उसके बाद आपका क्या आता है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए तीन फॉर्मेटिव में दिया गया है, ठीक। अभी आगे और हल करेंगे तो उसमें समझ आएगा कि अर्धवार्षिक और तिमाही का कहाँ पर आपको लिखना है वो मैं बताऊंगा। तो वहाँ पर देखिए फॉर्मेटिव तीसरा में क्या है, निक्की भास्कर जोड़ लाते हैं दस दस में से सात और प्रदत्त कार्य में सात और मौखिक क्विज में जो है पाँच नंबर लाते हैं, लिखित में बीस। तो यहाँ पर देखिए एक अंक का वृद्धि होता है, यहाँ पर थर्टी नाइन लाए हैं, ठीक है। तो ये ग्रेड आप देखिए बी, आप चाहे तो रिमार्क भी लिख सकते हैं अगर आप लिखना चाहते हैं तो। तो इस प्रकार से एक बच्चे का पूरे विषय के लिए आप इस प्रकार से फॉर्मेटिव मूल्यांकन कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप शिक्षक हैं प्राथमिक स्तर और मिडिल स्तर में तो यह जानना आपको बहुत ही ज़रूरी है। और कैसे तैयार करते हैं, अगर N I S D L करते हैं प्रायोगिक कार्य में तो ये बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे इस प्रकार से तैयार कीजिए, ठीक। फिर ये तो हुआ आपका फॉर्मेटिव मूल्यांकन। आपके पास जितने बच्चे हैं उनका आप लिख सकते हैं या फिर किसी एक बच्चे का आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देखते हैं ये तो हुआ आपका फॉर्मेटिव मूल्यांकन, ठीक है। अगर अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए ताकि और भविष्य में आप आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो उपलब्ध कराएं। और भविष्य के वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर विद्यार्थी संज्ञानात्मक क्षेत्र का रिकॉर्ड संधारण सत्र, यहाँ पर खाली है सत्र, अभी इसको मैं बताऊंगा कैसे करना है। तो ये एक फॉर्मेट है, देखिए कक्षा तीसरी से पाँचवीं तक के लिए विद्यार्थी विद्यार्थी वार संज्ञानात्मक क्षेत्र, ये बहुत महत्वपूर्ण है। रिकॉर्ड संधारण आप कैसे करते हैं इसी के आधार पर, क्योंकि आपको प्रगति रिपोर्ट तैयार करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत से शिक्षक साथियों को जो है कंफ्यूज होगा, प्रगति रिपोर्ट के थंबनेल लगाकर जो है आप क्या बता रहे हैं इसे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप इसको तैयार करेंगे तभी आप प्रगति रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रगति रिपोर्ट आपका लास्ट में होगा, तो सबसे पहले ये आपको तैयार करना अनिवार्य है। तो देखिए इसको आप कैसे भरेंगे, यहाँ पर देखिए समझिए। हाँ, और एक चीज़ और, अगर आप प्रायोगिक से संबंधित वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं, आपको प्रायोगिक जो है नोट्स बनाने में या फिर रिपोर्ट तैयार करने में दिक्कतें हो रही हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक प्लेलिस्ट बना है S B A पाँच सौ ग्यारह करके, वहाँ पर आप जाकर पूरे जो है जितना भी है केस अध्ययन से लेकर अभी तक जो हम अपलोड कर रहे हैं वो पूरा वीडियो उपलब्ध है, आप देखिए, समझिए और तैयार कीजिए। तो यहाँ पर देखिए विद्यार्थी संज्ञानात्मक क्षेत्र, इसको अपन समझते हैं। यहाँ पर देखिए निक्की भास्कर को लेकर अपन बना रहे हैं। मान लीजिए विद्यार्थी का नाम कुमारी निक्की भास्कर, कक्षा तीसरी, प्रवेश नाइन फाइव सेवन, ठीक है। तो ये उदाहरण के लिए है, आप अपने बच्चों का तैयार कीजिए, सत्र दो हज़ार पंद्रह सोलह के लिए है ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पिता का नाम श्री रंजीत भास्कर, माता का नाम जो भी है, जाति आति आप पूरा यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। फिर विषय देखिए, विषय हिंदी, प्राप्तांक अपन फर्स्ट में देखे थे हिंदी में सैंतीस, ठीक है। तो टोटल जो यह है आपका यहाँ पर सैंतीस देखिए। फॉर्मेटिव आकलन का प्रथम यहाँ पर देखते हैं कितना लाए थे, यहाँ पर सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस ऐसा कुछ था ना। यहाँ पर देखिए आप इसी के आधार पर क्योंकि तैयार कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए हिंदी सैंतीस, यहाँ पर देखिए पचास में सैंतीस लाए हैं बी ग्रेड, ठीक। उसी को आपको यहाँ पर लिखना है। देखिए यहाँ आप देखिए हिंदी सैंतीस, ठीक। फिर ग्रेड बी, और यहाँ पर देखिए सुधारात्मक आपको टिप देना है, कठिन शब्दों को पढ़ सकने यहाँ सकेंगे तो सुधार हो जाएगा। इस प्रकार से इसमें सुधार की आवश्यकता है, सुधारात्मक टिप आपको यहाँ पर देना है। कठिन यहाँ पर देखिए गणित में थोड़ा सा सुधारात्मक टिप को देखते हैं। हासिल वाले जोड़ घटाव में सुधार की आवश्यकता है, ये आप इस प्रकार से टिप दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा अक्षर समझ नहीं आ रहा है ये रिपोर्ट, तो ये एक सुधारात्मक टिप समझ आ गया, तो आप इसी के आधार पर तैयार कर, उनमें क्या कमी है, क्या सुधार की आवश्यकता है, वो आपको यहाँ पर सुधारात्मक टिप में बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए तो इस प्रकार से आप त्रैमासिक परीक्षा में जैसे हिंदी में बीस अंक अर्जित किए हैं तो बी ग्रेड, फिर प्राप्तांक आपका फॉर्मेटिव आकलन दूसरा का आपको लिखना है, कठिन शब्दों की यहाँ पर देखिए आवश्यकता, फिर वैसी बनाना है। फिर अर्धवार्षिक परीक्षा में जो इतना अंक अर्जित किए हैं वो लिखना है। फिर आपका तृतीय आकलन में जो आपने किए थे, ठीक है, हिंदी में थर्टी नाइन लाई थी, तो इसमें सुधारात्मक टिप आपको बताना है, ठीक है। फिर वार्षिक परीक्षा में कितने अंक अर्जित किए वो आपको बताना है। फिर यहाँ पर देखिए प्राप्तांक ग्रेड, तो पूरे सत्र में हिंदी विषय में निक्की भास्कर जो है दो सौ चौबीस अंक अर्जित करते हैं और पूरे सत्र में का ग्रेड क्या है, बी है। इस प्रकार से आपको तैयार करना है, ठीक है।
प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए। अगर कोई भी समस्या हो तैयारी करने में तो आप प्लीज़ बेझिझक आप जो है कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए, ठीक है। यहाँ पर संज्ञानात्मक जो है क्षेत्र का रिकॉर्ड संधारण किस प्रकार से करना है, नीचे देखिए ये ये आपका शैक्षिक क्षेत्र, सांस्कृतिक, खेलकूद, अनुशासन, ठीक है, व्यक्तिगत एवं सामाजिक गुण, इसका भी आकलन करना अनिवार्य है। ये अपन प्रगति रिपोर्ट कैसे तैयार करना उसमें पढ़े थे, ठीक है, बिंदु बताया गया था। तो सांस्कृतिक, ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं अपन तीन जो है चेक लिस्ट के अनुसार जांच, ठीक है, सांस्कृतिक, खेलकूद, अनुशासन। तो इसमें ग्रेड कितना आता है, बी बी ए, ठीक है। सांस्कृतिक में बढ़ चढ़ कर विवरणात्मक टिप भाग लेती है, इस प्रकार से अब खेलकूद में भी भाग लेती है, विशेष साला आने में इनका साफ सफाई में इसे सब चीज़ है, ये आप अपने से बनाकर लिख सकते हैं या फिर आप बच्चे का जो है गुण देखकर आप बना सकते हैं। फिर ये है त्रैमासिक परीक्षा के लिए, ठीक है, फिर ये अर्धवार्षिक के लिए है और ये वार्षिक के लिए है। विवरणात्मक टिप आप यहाँ पर देखते देख सकते हैं और यहाँ पर आपका साइन होगा, हस्ताक्षर कक्षा शिक्षक का, ठीक। एक उदाहरण के लिए यह रिपोर्ट बताया गया है, आप अपने अनुसार आपके विद्यालय में है उसके अनुसार आप बनाइए। तो ये हुआ आपका सह संज्ञानात्मक क्षेत्र का रिकॉर्ड संधारण। आप देखते हैं प्रगति रिपोर्ट कैसे तैयार करना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं प्रगति पत्र। प्रगति पत्र का आपके पास जो है राज्य सरकार द्वारा आपके विद्यालय में दिया गया होगा, उसी पर आप तैयार कीजिए। देखिए यहाँ पर सत्र आप लिखेंगे, अगर आपके पास ऐसी वाला होगा तो देखिए फोटो वगैरह चिपकाना है। शाला का नाम, रोल नंबर, विद्यार्थी का नाम कुमारी निकी भास्कर, कक्षा तीसरी, जन्मतिथि फलाना फलाना, ठीक है, हिंदी इसमें भी लिखना है। पिता का नाम, माता का नाम, जाति, दाखिल क्रमांक, दिनांक उन्नीस सौ पंद्रह, वर्तमान पता, ठीक, पता भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर जो है, ठीक। ऊंचाई चार दशमलव तीन, वजन चौबीस के जी, रुचि पढ़ाई, मैं क्या बनना चाहती हूँ या चाहता हूँ तो शिक्षिका, ठीक है, निकी भास्कर शिक्षिका बनना चाहती है। फिर यहाँ पर देखिए सेकंड पेज में आपका जो आपने जो लेखा जोखा तैयार किए हैं इसमें आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तिमाही में बीस अंक अर्जित किए, ग्रेड है बी, ठीक है। तो क्या सुधार की आवश्यकता है, प्रथम फॉर्मेटिव में भी बी ग्रेड प्राप्त किए थे हिंदी में, ठीक है, निकी भास्कर। तो कठिन शब्दों को पढ़ सकने में सुधार की आवश्यकता है, ठीक है, ये आपको सुधारात्मक टिप लिखना है। और तिमाही में बी ग्रेड अंक अर्जित किए, फिर सुधारात्मक, अच्छा अच्छा तिमाही परीक्षा में अंक लिखना है जी, यहाँ पर देखिए, सॉरी, तिमाही परीक्षा में आपको बीस बीस अंक जो है, हिंदी बीस अंक और ग्रेड जो है आपका द्वितीय फॉर्मेटिव का है। सुधारात्मक टिप यहाँ पर। फिर अर्धवार्षिक में कितने अंक अर्जित किए थे, पैंतालीस, ठीक है।
तो यहाँ पर ग्रेड कितना, ये कठिन शब्दों की सही उच्चारण कर पढ़ने में सुधार की कर पाने में या सुधार की आवश्यकता है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। टोटल जो है दो सौ चौबीस साल भर में प्राप्त किए, तो बी अंक अर्जित किए हिंदी विषय में, ठीक है, हिंदी विषय में। फिर आप यहाँ पर हस्ताक्षर शिक्षक, हस्ताक्षर प्रधान उपाध्याय, हस्ताक्षर संकुल समन्वयक, हस्ताक्षर पालक, शिक्षक, आपके हेडमास्टर, आपके संकुल समन्वयक और बच्चे के पिताजी, तो ये चार लोगों का यहाँ पर साइन की आवश्यकता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे आपका जो है ये देखिए इसी प्रकार से ये एक पेज है, ठीक है, इतना ये आपका ये हाफ और इधर हाफ, ये हो गया और ये हो गया, ठीक। उसी प्रकार से ये पेज, तो यहाँ पर जो है ज़्यादा अच्छा से दिखे करके इसमें एक ही पेज इसमें लिया गया है। इसका जो इधर का बाकी पेज है वो यहाँ पर लास्ट टाइम बताया गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए सह शैक्षिक क्षेत्र, इनमें से कोई दो, आपको केवल दो ही में बताना है। ऐसा नहीं कि देखिए बच्चे को चित्रकला आ रहा है, साहित्य की सांस्कृतिक नाटक, योग, खेलकूद, ठीक है, कार्य अनुभव, तो इसमें केवल आपको दो पर ही टिक लगाना है। जैसे तिमाही में, फिर विवरणात्मक टिप, अर्धवार्षिक विवरणात्मक टिप, वार्षिक विवरणात्मक टिप, ये आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कोई एक, इनमें से कोई एक बताना है अनुशासन में। तो इस प्रकार से अब हाँ यहाँ पर देखिए और उपस्थित जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, योग, फिर आपको यहाँ पर योग करना है, ठीक है। साला लगने के दिनों की संख्या बारह, छब्बीस, चौबीस, बाईस, बाईस, ये आप भर सकते हैं आपके जो उसमें है। ये केवल एक उदाहरण के लिए है, ठीक है, इसमें त्रुटि भी हो सकता है। इसमें देखिए ये एक उदाहरण के लिए है, आप कैसे तैयार कर सकते हैं वो इसमें बताने की कोशिश किया गया है। फिर आपको लिखना है, प्रमाणित किया जाता है कि दो हज़ार सत्रह अठारह में आयोजित सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में संज्ञानात्मक क्षेत्र का ग्रेड ये एवं सहायक संज्ञानात्मक क्षेत्र का ग्रेड ये है एवं पढ़ाई में इसकी रुचि है। फिर आपका यहाँ पर जो है हस्ताक्षर शिक्षक, हस्ताक्षर प्रधान पाठक, हस्ताक्षर संकुल समन्वयक, हस्ताक्षर पालक, ठीक है। इस प्रकार से आप पूरी तरह से प्रैक्टिकल में जो है प्रगति रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी कोई दिक्कत ना हो। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।